तो हेलो दोस्तों, स्वागत है आपको फिर से एक नया video में। कार xyz channel में आपका स्वागत है। मैं लेकिन कार xyz channel का नाम है, लेकिन मैं आज आपको कुछ अलग हिसाब से एक चीज़ का ऊपर एक्सपीरियंस बताने वाला हूँ। ये देख पा रहे हो आपके सामने यहाँ पे 2016 मॉडल ये 220 F Pulsar है। इस गाड़ी को देख पा रहे हो कुछ इस हिसाब से आपके सामने रखा हुआ है, लेकिन इसका मैं आज आपको पूरा जेन्युइन तरीके से एक आपको ownership review देने वाला हूँ। ये गाड़ी मेरा नहीं है, मेरा दोस्त का ही है, लेकिन मैं इस गाड़ी को लेते टाइम से लेकर अभी तक मतलब उसका साथ ही हूँ। मतलब वो जो जो चीज़ एक्सपीरियंस किया है मैं साथ में ही था, मुझे भी एक्सपीरियंस है सेम हुई क्या हुई। इसका मैं पूरा आपको एक डिटेल में मतलब ownership experience review दिखाने वाला हूँ। आप लोग video में लास्ट तक बने रहना। और लोकेशन मैंने जानबूझ के ही इस हिसाब से आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है, पूरा का पूरा मतलब गाँव ही है चारों तरफ, और यहाँ पे एक खुला मैदान है। इस जगह में आया हूँ क्योंकि शोर शराबा नहीं है यहाँ में, और यहाँ पे शांत से आपको मैं दिखा पाऊँ हर एक चीज़ डिटेल में बात करके। तो इसकी मैं अगर डिटेल में कुछ चीज़ों के ऊपर पहले बात करूँ तो इस गाड़ी को जब उसने लिया था 2016 में, तो इसका रेट उस समय कुछ लगभग 1,35,000 जैसा ही था। उस समय 1,35,000 में मिल जाता था ये गाड़ी कैश में, ये देख पा रहे हो। और इसका लुक्स के बारे में बात करो तो भाई कहीं कंपेयर नहीं है दूसरा गाड़ी से। 220 का लुक अपना एक यूनिक हिसाब से ही 220 का लुक है, इसको दूसरी गाड़ी के साथ आप मिलाओगे तो नहीं मिल पाएगा। इसका लुक्स देख के ही उस समय लोग गाड़ी को लेते थे, लेकिन जो गाड़ी चलाने का शौकीन था उसको तो मालूम है गाड़ी का सीसी क्या होता है, गाड़ी का टॉर्क पावर कितना होता है। ये तो जो लेता है, जो गाड़ी चला के एक्सपीरियंस करता है उसी को ही मालूम है। इस वजह से उसने लिया था खाली लुक्स देख के, लेकिन बाद में जो गाड़ी लिया था, लेने के बाद जो उसने गाड़ी चलाया तो गाड़ी चला के बोला कि भाई नहीं, मैं तो कुछ ले ही लिया इस बार, क्योंकि गाड़ी का 220 सीसी होने का कारण इस गाड़ी को चलाते साथ टाइम मतलब इतना ज़्यादा अच्छा फील होता है, मतलब क्या ही बताऊँ आपको। इस गाड़ी को उसने जितना चलाया मैंने भी सेम वही उसका साथ ही चलाया, मतलब ज़्यादा समझ लीजिए कि मैं ही चलाया था इस गाड़ी को। तो गाड़ी चलाने के मामले में भाई मज़े की बात तो क्या ही करूँ, कुछ कोई कंपेयर नहीं है, एक अलग फन है मतलब ये गाड़ी 220 पल्सर। ये देख पा रहे हो 220 F है, ये 2016 का मॉडल है, मैंने तो बताई था आपको। तो देखो भाई एक चीज़ है, आप अगर गाड़ी को गाड़ी से मज़ा लेना चाहते हो तो गाड़ी में मेंटेनेंस तो थोड़ा बहुत होगा ही, ये तो आपको मतलब मेंटेन करना ही पड़ेगा, इसको लेके आप कुछ भी नहीं बोल सकते हो, क्योंकि गाड़ी आपको मज़ा दे रहा है तो तेल भी ज़्यादा पिएगा, ये तो जेन्युइन बात है। 220 सीसी है गाड़ी में तो तेल जरूर थोड़ा ज़्यादा पिएगा और मेंटेनेंस तो आपका थोड़ा ज़्यादा ही होगा। तो आप समझ लीजिए 150 पल्सर में आपका 400 रुपये में हो जाता है गाड़ी का मोबिल चेंज करना, लेकिन इसमें थोड़ा आपको एक दो सौ रुपये ज़्यादा लगता है। और क्योंकि चलाने में भाई मज़ा आपको अलग दे रहा है तो अलग आपको थोड़ा खर्चा भी करना पड़ेगा। और बाकी मेंटेनेंस के ऊपर बात की जाए तो सीसी ज़्यादा होने का कारण हर गाड़ी में तो आप लोग जानते ही हो, गाड़ी का चेन वेन ये सब सारा कुछ मतलब थोड़ा जल्दी ढीले हो जाता है, इस वजह से ये थोड़ा कुछ आपको देखना पड़ता है अलग से। और बाकी मतलब चलाने के मामले में और रोड लुक की बात करूँ तो भाई इस गाड़ी को रोड प्रेजेंट इस गाड़ी को इतना ज़्यादा अच्छा मिलता है, मतलब क्या ही बताऊँ। इस गाड़ी का मतलब लुक के बारे में तो बात ही मत करो, लुक मतलब एकदम अपना हिसाब से ज़बरदस्त है इस गाड़ी का। और बाकी देख पा रहे हो गाड़ी 2016 में लिया था और आज चल रहा है 2022, तेईस साल आने, 2023 आने वाला ही है भाई, अभी दो तीन दिन ही बचा है। तो गाड़ी का कितना उम्र हो गया है, चार साल और यहाँ से दो साल, छः साल, छः साल में गाड़ी इस हिसाब से अभी भी खड़ा है आपका सामने, कुछ इस हिसाब से अभी भी इसका कलर है गाड़ी में, अभी भी मतलब गाड़ी पूरा शाइनिंग मार रहा है, देख पा रहे हो कुछ इस हिसाब से। और 220 का मतलब सबसे ज़्यादा मतलब थोड़ा गंदा लगता है इस पार्ट के, इस पार्ट को लेके, ये मतलब थोड़ा जल्दी ढीले हो जाता है, क्योंकि आपका फिर भी आपका मतलब चलाने का ऊपर डिपेंड करता है। आप अगर ऑफ रोडिंग में ज़्यादा मतलब राफ यूज़ करते हो तो ये सारा कुछ पार्ट थोड़ा बहुत जल्दी मतलब यहाँ से साउंड आने लग जाता है। और बाकी तो कुछ नहीं है, बाकी तो पीछे का और कोई दिक्कत नहीं है, खाली इस पार्ट को ही ये बाइजर का मतलब थोड़ा साउंड निकल जाता है। और पीछे तो आपका ऐसा ढीला होने का कोई चीज़ ही नहीं है, खाली मतलब चेन ज़्यादा मतलब डिले होता है। मतलब चार से पाँच सौ किलोमीटर चलाने के बाद इसको आप एक बार इसको मतलब जो आपका एडजस्ट करना पड़ता है, नहीं तो ज़्यादा डिले हो जाता है और साउंड ज़्यादा आने लगता है चेन से। और बाकी ब्रेकिंग सिस्टम की बात की जाए तो भाई यहाँ पे आपको देख पा रहे हो आगे पीछे दोनों तरफ आपको ये इसमें डिस्क ब्रेक मिल जाता है। उस समय एबीएस गाड़ी में आता नहीं था, इस वजह से इसमें एबीएस आपको नहीं देखने को मिलेगा, ये ओनली आपका डिस्क डिस्क ब्रेक है आगे पीछे। और ब्रेकिंग सिस्टम मतलब कुल मिला के काफ़ी अच्छा है, आपको ब्रेकिंग सिस्टम अच्छा मिल जाता है। और गाड़ी का टायर मतलब पच्चीस हज़ार किलोमीटर में एक बार उसने चेंज करवाया था गाड़ी का टायर, और पच्चीस हज़ार की बाद से अभी भी चल रहा है ये गाड़ी, कुछ इस हिसाब से टायर अभी भी बचा है पच्चीस हज़ार से बाद। और इस गाड़ी का मतलब आपको रन इसमें हो गया है आपका किलोमीटर, ये देख पा रहे हो कुछ इस हिसाब से मीटर में इतना शो कर रहा है, देख पा रहे हो चौंतीस हज़ार नौ सौ सत्तर किलोमीटर कुछ इस हिसाब से शो कर रहा है। और बाकी माइलेज की बात करूँ तो भाई माइलेज को लेके थोड़ी मतलब इस गाड़ी में मुझे बहुत ज़्यादा नेगेटिव बात लगी। माइलेज मतलब एकदम आप अगर इसको कंटिन्यू पे अस्सी से नब्बे पे चलाओगे तो इस गाड़ी ज़्यादा से ज़्यादा आपको तीस मतलब तीस से ऊपर नहीं जाएगा, तीस से एक दो किलोमीटर नीचे रहेगा लेकिन ऊपर नहीं जाएगा बिल्कुल भी। तीस किलोमीटर प्रति लीटर माइलेज देता है आपको ये गाड़ी। और बाकी मतलब चला के भाई अलग ही एक फन मिलता है आपको इस गाड़ी को चलाने में। और इसका लुक की मतलब सबसे अच्छा बात लगता है जो ये ग्लास, ये जो आपका दोनों लुकिंग ग्लास देखने को मिलता है इस गाड़ी में। इस ग्लास को आप अगर इस हिसाब से एडजस्ट कर देते हो तो गाड़ी का लुक कुछ जहर जैसा हो जाता है। इसका लुक की बात मत की जाए तो दूसरा गाड़ी से कोई कंपेयर नहीं है। देख पा रहे सामने से ये ग्लास फोल्ड कर देने का बाद कुछ इस हिसाब से लुक देखने को मिलता है आपको। और बाकी देख पा रहे कुछ इस हिसाब से आपको गाड़ी अभी भी देखने को मिलता है। तो सर्विस वगैरह की बात करें तो इसमें आपको पहले जो कंपनी सर्विस देता था फ्री में, गाड़ी लेने के बाद तीन चार सर्विस जो फ्री दिया था उसमें तो आपको कॉस्ट ज़्यादा नहीं देना पड़ता था। लेकिन अभी सर्विस में जाओ तो एक बारी में कम से कम हज़ार से लेकर बारह सौ रुपया तक में आपको सर्विस हो जाता है। सर्विस कॉस्ट इतना ही आपको पड़ता है। और माइलेज का तो आपको मैंने बता ही दिया। और अभी मतलब रिसेल वैल्यू की बात इस गाड़ी में करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि रिसेल वैल्यू इस ये सब गाड़ियों में मिलता ही नहीं है, क्योंकि सीसी ज़्यादा जो भी गाड़ी होता है तो इस गाड़ी में रिसेल वैल्यू आपको नहीं मिलता है। क्योंकि ये गाड़ी जब लिया था इसने एक लाख पैंतीस हज़ार में, अभी ये गाड़ी ज़्यादा से ज़्यादा <laughs> बिकने में कितना बिकेगा, ज़्यादा से ज़्यादा फोर्टी से लेकर फिफ्टी थाउजेंड उतना ही। फिफ्टी भी मतलब एकदम हाईएस्ट, फिफ्टी से ऊपर नहीं जाएगा, लेकिन फोर्टी फोर्टी फाइव ऐसा मिल जाएगा अभी। मतलब ये सब लोग गाड़ियाँ लोग लेने में डरते हैं क्योंकि हर एक का बस का बात नहीं है, क्योंकि ये ये सब गाड़ियाँ मतलब मेंटेनेंस भी थोड़ा ज़्यादा लेता है और आपका माइलेज भी तो मिलता है कितना ही आपको <laughs> तो मैंने बता ही दिया। तो गाड़ी का कुल मिला के एक्सपीरियंस ये कुछ है। चलाने के बारे में, चलाने का जो, चलाने में जो फन मिलता है आपको इसके बारे में कहीं कंपेयर नहीं है। ये बाकी जो आपका 200 सीसी का गाड़ी है ये सबसे बहुत ज़्यादा ऊपर ही है, 220 सीसी है इसका, और 200 गाड़ियों से काफ़ी अलग है ये। मतलब एकदम दो मिनट का अंदर आपको, आप इसको लेके कम से कम इसको आप चला सकते हो दस से आठ से दस किलोमीटर दो मिनट में आप चला लोगे इस गाड़ी को। मुझे आज तक, आज तक का इतना ही एक्सपीरियंस है और बाकी सब कुछ तो मैंने आपको डिटेल में बता ही दिया। तो उतना ही था दोस्तों इसका रिव्यू। आपको पसंद आया होगा और पसंद आया तो ज़रूर वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को, चैनल में नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you.